नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, पिछले दो रेल बजट से हमारी जो गवर्नमेंट है उसका जो मुख्य फोकस है वो है रेल लाइन नवीनीकरण, जो यानी कि जो एग्जिस्टिंग रेलवे लाइन है उन पर ट्रेनों की स्पीड को बढ़ाना। और दोस्तों इसके लिए काफ़ी तेज़ गति से काम हो रहा है। यदि हम देश की सबसे तेज़ गति से चलने वाली ट्रेन की बात करें तो वंदे भारत गतिमान एक्सप्रेस जैसी ट्रेनें आ जाती हैं जो कि लगभग 160 की स्पीड से चल सकती है। गतिमान तो 160 की स्पीड से चलती भी है। और वहीं दोस्तों जो देश की दूसरी रेलवे लाइन है वहां पे भी 160 की स्पीड से ट्रेनों को चलाने की तैयारी हो रही है और इस बार का जो बजट है उसका भी यही फोकस है। और दोस्तों इसी क्रम में बिहार की कई रेल लाइन पे 160 की स्पीड से ट्रेन दौड़े, इसके लिए बजट का एलोकेशन हुआ है। दोस्तों कैसा हुआ है बजट का एलोकेशन, बिहार की किस रेल लाइन को नवीनीकरण के लिए कितना पैसा मिला है, आज के वीडियो में इस बारे में बात करेंगे पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी सब्सक्राइब नहीं कर सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यदि हम यहाँ पे बात करें रेलवे ट्रैक रिन्यूअल की तो बिहार की कई सारी रेलवे सेक्शन को बड़ी अच्छी राशि मिली है। यदि हम यहाँ पे पहली रेल लाइन की बात करें तो यह है मुजफ्फरपुर से सुगौली की रेल लाइन, जिसे तकरीबन आठ करोड़ रुपए दिए गए हैं। दूसरी यहाँ पे आ जाती है मानसी से सहरसा की रेल लाइन, जिसे एक करोड़ पच्चीस लाख की धनराशि मिली है। तीसरी है समस्तीपुर खगड़िया रेल लाइन, ढाई करोड़ की राशि इसे दी गई है। चौथे नंबर पर आ जाती है समस्तीपुर दरभंगा रेल लाइन, तकरीबन छह करोड़ की राशि इसे दी गई है नवीनीकरण के लिए। यहाँ पे जो अगली रेल लाइन है यह है पटना से गया की रेल लाइन, तकरीबन तीन करोड़ रुपए इसे भी दिए गए हैं। यहाँ पे जो अगली रेल लाइन है यह है झाझा पटना रेल लाइन, तकरीबन आठ करोड़ रुपए की धनराशि इसे दी गई है। अगली रेल लाइन फिर, फिर से है मानसी से सहरसा की रेल लाइन, इसे फिर से दिए गए हैं 2.1 करोड़ रुपीज। उसके बाद यहाँ पे आ जाती है आठवें नंबर पे समस्तीपुर मुजफ्फरपुर रेल लाइन, तकरीबन 9 करोड़ रुपए से दिए गए हैं। यहाँ पे नौवें नंबर की बात करें तो नौवें नंबर पे है हाजीपुर मुजफ्फरपुर रेल लाइन, तकरीबन तीन करोड़ रुपए की राशि इसे मिली है। दसवें पे है बरौनी कटिहार रेल लाइन, तकरीबन आठ करोड़ रुपए से दिए गए हैं। ग्यारहवें नंबर पे है बेगूसराय बरौनी रेल लाइन, तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए से दिए गए हैं। और बारहवें और अंतिम नंबर पे है दरभंगा सकरी जयनगर रेल लाइन, तकरीबन दो करोड़ रुपए से दिए गए हैं। इन सभी धनराशि से इन सभी रेलवे ट्रैक्स पे ट्रेनों की स्पीड को बढ़ाया जाएगा। दोस्तों इन सब पे आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। इतना ही मिलेंगे फिर के साथ। जय हिंद, जय भारत।